ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। बढ़ेंगे आगे। शिमला नगर निगम चुनाव की घोषणा के साथ ही सभी राजनीतिक दल तैयारियों में जुट गए हैं। अब ऐसे में पी डब्ल्यू डी मंत्री और शिमला ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र से विधायक विक्रमादित्य सिंह ने शिमला ग्रामीण क्षेत्र के तहत आने वाले चार वार्डों के पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की, चुनाव पर मंथन किया। बैठक में नगर निगम चुनाव को लेकर पार्टी ने मजबूत रणनीति रणनीति तैयार की है। साथ ही एक कमेटी का भी गठन किया है जो वार्डों में जाकर विजयी उम्मीदवारों की सूची तैयार करेगी। बैठक में विक्रमादित्य सिंह ने सभी कार्यकर्ताओं को एकजुट होकर चुनाव लड़ने की अपील की और पार्टी के खिलाफ जाने वालों पर सख्त कार्रवाई की चेतावनी भी दी है।
वही सब कुछ होगा। देखिए, बैठक आज सभी कार्यकर्ताओं के साथ की गई। खास करके मैं शिमला ग्रामीण का विधायक हूं और यहाँ के हमारे चार वार्ड जो है वो इसमें आते हैं, तो वहाँ के सभी हमारे पार्टी के कार्यकर्ता यहाँ पे उपस्थित थे। जो आवेदक है वो भी यहाँ पे उपस्थित है, जो भी अपना आवेदन देना चाहते हैं। तो हमने यही निवेदन किया है कि आने वाले समय में एक कमेटी का गठन किया गया है, जो कमेटी हमारी दोनों वार्डों के अंदर जाकर वहाँ के कार्यकर्ताओं के साथ बात करेंगी, वहाँ के आम लोगों के साथ बात करेंगी और फिर एक रिपोर्ट जो है वो पार्टी को दी जाएगी और उसके बेसिस पे हमारी स्क्रीनिंग कमेटी ये निर्णय लेगी कि किसको पार्टी का टिकट देना है, क्योंकि इस बारी जो चुनाव जो है वो पार्टी सिंबल पर लड़े जा रहे हैं और हमें पूरा विश्वास है। अभी हाल ही में congress party की सरकार को बनाने में प्रदेश की जनता की और ख़ास करके मेरे निर्वाचन क्षेत्र के लोगों का भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो फिर से वो congress party का पूरा समर्थन करेंगे और हम मिलकर आने वाले समय में इस इलाके के मसलों को उठाएंगे, यहाँ के विकास कार्यों को करेंगे और आगे बढ़ेंगे। इसलिए आज जो ये बैठक रखी गई थी खास रूप से सभी आवेदकों से मिलने के लिए और ख़ास रूप से ये भी कहने के लिए कि पार्टी सिंबल के ऊपर चुनाव लड़े जा रहे हैं, इसलिए हमको डिसिप्लिन को भी मेंटेन करना है और जो ऑफिशियल कैंडिडेट पार्टी का होगा वही जो है उसी को उसी।
तो इस खबर पर और भी ज्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ शिमला से सहयोगी अमित साटा जी जुड़े हुए हैं। जी अमित, शिमला नगर निगम चुनाव के लिए आज हम बात करेंगे कांग्रेस की, चूंकि चूंकि हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है और शिमला राजधानी होने के नाते तो कांग्रेस ये चाहेगी, जरूर चाहेगी कि शिमला नगर निगम में भी कांग्रेस का दबदबा रहे। तो क्या कुछ कितना प्रेशर है कांग्रेस के ऊपर शिमला नगर निगम चुनाव को लेकर?
देखिए, जिस तरीके से प्रदेश में सत्ता परिवर्तन हुआ है और प्रदेश में कांग्रेस जो है वो सत्ता के ऊपर काबिज हुई है, लेकिन अगर नगर निगम शिमला की अगर बात करें तो पिछले दस सालों से नगर निगम की सत्ता से जो है वो कांग्रेस बाहर है। दो हज़ार बारह से सतारह में कांग्रेस सत्ता में रहते हुए वहां पर शिमला नगर निगम में वामपंथियों का जो है वो कब्जा रहा। सतारह में भाजपा ने जो है नगर निगम के ऊपर कब्जा जो है वो हासिल किया है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अब जो है दो हज़ार बाईस में नगर निगम चुनाव की जो नगर निगम जो चुनाव है वो कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं साख की जो लड़ाई है वो जो है बनकर जो है वो आ, सामने निकल सामने जो है वो आ गई है।
जी
क्योंकि जिस तरीके से जानकारी जो है वो परिस्थितियां अगर परिस्थितियों की अगर बात, बात करें तो राजधानी शिमला की अगर बात करें तो तीन विधानसभा क्षेत्रों के जो वार्ड के वार्ड है वो इस नगर निगम शिमला के अंतर्गत आते हैं, जिनमें से वर्तमान कांग्रेस सरकार के दो मंत्रियों के कुछ विधानसभा क्षेत्र जो है वार्ड है। अगर हम बात करें तो पी डब्ल्यू मिनिस्टर तो विक्रमादित्य सिंह है, पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय वीरभद्र सिंह के सुपुत्र है।
जी
तो ऐसे में कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए ये बड़ी चुनौती जो है वो नगर निगम की जो है वो बनी हुई है, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं आगामी जो लोकसभा का चुनाव होना है उससे उसका जो उसके ऊपर जो इस नगर निगम चुनाव का जो है वो प्रभाव रहने वाला है। वही अगर नगर निगम शिमला की अगर बात करें तो कांग्रेस ने जो है वो आवेदन जो है वो नगर निगम के लिए मांग मांगने जो शुरू कर दिए।
जी
जो व्यक्ति कांग्रेस का जो कार्यकर्ता जो नगर निगम का चुनाव लड़ना चाहता है उससे जो है वो सादे पेपर या ईमेल के जरिए भी जो है वो आवेदन मांगे गए हैं। और जिस तरीके से जानकारी निकल कर आ रही है कि एक सौ साठ से ज्यादा जो आवेदन है वो कांग्रेस के पास पहुंच चुके हैं। जो व्यक्ति जो है वो शिमला नगर निगम के चौंतीस वार्डों के ऊपर जो है चुनाव लड़ना चाहते हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती जो है वो नगर निगम का चुनाव रहने वाला है, क्योंकि पहली बार इतिहास में ऐसा होने जा रहा है कि इसी नगर निगम के जो वार्ड के चौंतीस वार्ड है, इनके जो तीन विधानसभा क्षेत्रों के जो वार्ड वार्डों जो है वो नगर निगम के अंतर्गत आते हैं, उनमें जो है एक विधायक और दो जो मंत्री है वो वर्तमान कांग्रेस सरकार के अंदर है। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती जो है वो नगर निगम का चुनाव जो है वो रहने वाली है। जी आकाश।
तो कुल कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो कांग्रेस ने मुकम्मल तैयारी कर रखी है। अगर हम बात करें आम आदमी पार्टी की, तो आम आदमी पार्टी को आमतौर पर देखा जाता है कि शहरी क्षेत्रों में, निगम क्षेत्रों में आम आदमी पार्टी को खासे पसंद किए जाते हैं। तो आम आदमी पार्टी से कांग्रेस को डरने की जरूरत है यहाँ?
जी आकाश, आम आदमी पार्टी जो है वो हिमाचल प्रदेश के अंदर नगर निगम जो शिमला है वहां पर दस्तक जरूर दी है, क्योंकि जिस तरीके से जो हाल ही में विधानसभा का चुनाव जो हिमाचल प्रदेश के अंदर हुआ है उसमें जो है वो आम आदमी पार्टी कोई खासा प्रभाव जो है वो नहीं छोड़ पाई है।
जी
और शिमला शहर से जो उम्मीदवार को जो उन्होंने उतारे थे वो भी जो है कोई खास जो है वो प्रभाव वो शिमला नगर निगम के अंदर नहीं छोड़ पाए है। आम आदमी पार्टी जो है वो दावा भले ही चौंतीस के चौंतीस वार्डों पर के ऊपर तो लड़ने का कर रही है, लेकिन खासा प्रभाव जो है वो फिलहाल देखने को नहीं मिल रहा है आम आदमी पार्टी का। जी आकाश।
जी शिमला नगर निगम चुनाव के लिए कांग्रेस कब तक अपनी सूची जारी करेगी?
देखिए आकाश, ग्यारह तारीख को जो है वो इससे पहले, क्योंकि अठारह जून दो हज़ार बाईस को जो है वो कार्यकाल जो नगर निगम का जो है वो खत्म हो गया था, लेकिन उसके बाद न्यायालय में मामला लटकने के बावजूद चुनाव नहीं हो पाए थे।
जी
अब एक बार जिस तरीके से पुनर्सीमांकन जो है वार्डों को हुआ है, ऐसे में ग्यारह तारीख को जो है वो न्यायालय के अंदर जो सुनवाई जो है नगर निगम को लेकर होनी है। तो नगर निगम को लेकर तो न्यायालय से हाईकोर्ट से जो निर्णय आता है उसके बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं कि दोनों ही बड़े जो राजनीतिक दल हैं वो अपने उम्मीदवारों की जो घोषणा है वो कर सकते हैं।
जी, तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अमित जी।
जी आकाश ji, thank you sir.
तो raftaar media की इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहे raftaar media. नमस्कार।